वीडियो में आपको ozone के बारे में बताया गया है और ozone के उपयोग के बारे में बताया गया है। ozone का जो फार्मूला होता है वो थ्री होता है। यह ऑक्सीजन का एक अपरूप है। अपरूप को इंग्लिश में बोलते हैं एलोट्रॉप्स। एलोट्रॉप्स मतलब होता है कि ऑक्सीजन से ही बना हुआ है और उसका केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग अलग होता है। आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन और ozone का अलग अलग प्रॉपर्टी होता है, इस कारण से इसका अलग नाम हुआ और यह ऑक्सीजन से बना हुआ है, इसीलिए इसको बोलते हैं ऑक्सीजन का एलोट्रॉप्स। आप जानते होंगे कि कार्बन का भी एलोट्रॉप्स होता है, क्लोरीन का भी एलोट्रॉप्स होता है। आप पढ़े होंगे कि कार्बन में बकमिनिस्टर फुलरेन्स, ग्रेफाइट, ये सब एलोट्रॉप्स है, लेकिन ये कार्बन से ही बना हुआ है, लेकिन दोनों का क्या है, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग अलग होता है। भौतिक और रासायनिक जो गुणधर्म होता है वो अलग अलग होता है, इस कारण से इसको अपरूप कहते हैं। यह क्या है, ऑक्सीजन का अपरूप है। दूसरा पॉइंट, ozone गैस सड़ी मछली की तरह गंध देती है। ये इसका जो महक है वो सड़ी हुई मछली के जैसा होता है। ozone का और उपयोग, ozone उपयोग नहीं है, ये ozone के बारे में ही है। ozone गैस सूर्य से आने वाली UV ray, that means ultraviolet rays, UV किरण किरणों को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती है। इसका खासियत यह है कि ozone का जो लेयर होता है वो यूवी जो हार्मफुल रे है, जो हानिकारक किरण है, उसको पृथ्वी के सतह पर आने नहीं देती है। अगला पॉइंट, यह समुद्र तल से 25 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है।
अब हम लोग ozone के उपयोग के बारे में पढ़ेंगे कि इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है। ozone का उपयोग, इसका पहला उपयोग होगा कीटनाशक, कीटाणुनाशक, इसको बोल सकते हैं इंसेक्टिसाइड के रूप में उपयोग करते हैं। यानी कीटाणु को मारने में भी ozone परत का, ozone का, ozone गैस का उपयोग किया जाता है। इसे जल को साफ तथा शुद्ध करने, करने में उपयोग किया जाता है। तीसरा पॉइंट, हवा को शुद्ध करने में भी उपयोग किया जाता है। चौथा हो जाएगा खाद्य पदार्थ, खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने में काम आता है ozone गैस का। और कृत्रिम रेशम बनाने में भी इसका उपयोग होता है।